हेलो गाइस, आप सबका स्वागत है यूट्यूब चैनल गुड बॉय में। ये जो आप प्रोजेक्ट देख रहे हैं ये एक बेसिक प्रोजेक्ट है जो मैंने क्रिएट किया है आफ्टर इफ़ेक्ट के थ्रू। आज से मैं शुरू करने जा रहा हूँ आफ्टर इफ़ेक्ट का कोर्स जो जिसमें आपको बेसिक से लेके एडवांस तक की जानकारी दी जाएगी। सबसे पहले मैं अपने बारे में बता दूं, मेरा नाम लवजीत सिंह है। मैं पंजाब के ज़िले अमृतसर से रहने वाला हूं। तो यहाँ पर एक गोल्डन गेट है, वहाँ पर एक विलेज पड़ता है, गांव खानकोट राम सिंह वाला, तो मैं वहाँ से बिलोंग करता हूँ। ये थी मेरे बारे में जानकारी। अब मैं आपसे एक गुजारिश करना चाहता हूँ कि अगर आप कोई भी वीडियो देखते हैं, जैसे आफ्टर इफ़ेक्ट के कोर्स में या कोई भी कोर्स के बारे में, तो आप हमेशा ही हाई क्वालिटी और लार्ज स्क्रीन में देखें। नॉर्मली जो क्या होता है, क्योंकि सॉफ्टवेयर का जो इंटरफेस है वो काफ़ी ही कॉम्प्लिकेटेड और बड़ा है, जो कि मोबाइल स्क्रीन में काफ़ी छोटा दिखता है। अगर आप कोई भी मेरी वीडियो देखते हैं तो उसे पूरा देखें, स्किप ना करें, क्योंकि हम वीडियो में कोई ना कोई जो बेसिक जानकारी है वह हर वीडियो में आपको दी जाएगी। अगर आप अगली वीडियो देखना चाहते हैं या फिर अगला प्रोजेक्ट देखना चाहते हैं एक प्रोजेक्ट से पहले जो वीडियो आप देख रहे हैं उसे अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर लें और फिर आगे बढ़ें। आफ्टर इफ़ेक्ट जो है वह मोशन ग्राफिक और वीएफएक्स मतलब विजुअल इफ़ेक्ट रिलेटेड सॉफ्टवेयर है। अडोब का सॉफ्टवेयर है ये। अडोब के बहुत सारे सॉफ्टवेयर आते हैं, जैसे प्रीमियर प्रो हो गया, फ़ोटोशॉप, अडोब इलस्ट्रेटर और भी काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर हैं अडोब के। तो जो हम कोर्स शुरू करने जा रहे हैं वो है आफ्टर इफ़ेक्ट। आफ्टर इफ़ेक्ट जो है वह मोशन ग्राफिक, मोशन जैसे एनिमेशन ग्राफिकली, यहाँ पर हम वीडियो को, इमेज को ग्राफिकली ही काम कर सकते हैं। जैसे हम किसी वीडियो को एडिट करते हैं, वहाँ पर नई नई चीज़ें डालते हैं ग्राफिकली, जैसे कोई इफ़ेक्ट क्रिएट करना हो हम खुद से क्रिएट कर सकते हैं यहाँ पर आफ्टर इफ़ेक्ट में। जैसे आप पीछे वीडियो में देख रहे हैं, हमने इमेज को लगा रहे हैं और एक फ्लावर बनाया था पहले, तो हम बहुत ही अच्छे तरीके से उसे एनिमेट कर सकते हैं अपने हिसाब से, जैसे हम करना चाहते हैं। आपको शायद लगता होगा कि ये एक वीडियो एडिटर सॉफ्टवेयर है जो आफ्टर इफ़ेक्ट है, मगर मैं आपको बता दूं ये एक वीडियो एडिटर सॉफ्टवेयर नहीं है। वीडियो एडिटर में क्या होता है कि हम बड़ी-बड़ी दो-दो घंटे की, तीन-तीन घंटे की वीडियो को एडिट करते हैं, पर ये है एक ग्राफिकली सॉफ्टवेयर जो वीएफएक्स बनाने के लिए। जैसे हमने कुछ।
छोटी छोटी वीडियो एडिट करना, छोटी वीडियो जैसे कोई text animation, stylish template, welcome note, thanks note, shape, graphics, key tracking, masking. Key tracking जैसे हमने किसी वीडियो को शूट किया है और हम उसका बैकग्राउंड रिमूव करना चाहते हैं। मास्किंग की बात करें तो हम जो भी अनवांटेड जो ऑब्जेक्ट होते हैं उन्हें हम वीडियो से रिमूव करेंगे। ये नहीं कि ये वीडियो एडिटेड सॉफ्टवेयर नहीं, आप वीडियो भी एडिट कर सकते हैं इसके साथ। अब हम बात करेंगे कि ये किन को ये सॉफ्टवेयर ज़रूरी है सीखने के लिए। सबसे पहले जो है वो है वीडियो एडिटर, जो वीडियो एडिट करते हैं और उसमें कोई न्यू ग्राफिक मोशन डालना चाहते हैं, उनके लिए सॉफ्टवेयर काफ़ी लाभदायक है। दूसरा है ग्राफिक डिज़ाइनर, जैसे कि आपने एक डिज़ाइन बनाया हुआ है तो उसे आप मूव करना चाहते हैं, पर जो आपने डिज़ाइन बनाया है वो सिर्फ एक जगह पर खड़ा हुआ है, जैसे एक इमेज होती है, पर आप क्या करना चाहते हैं कि उसे थोड़े मूवमेंट देना चाहते हैं, उसके लिए आपको आफ्टर इफ़ेक्ट करना ज़रूरी हो जाता है। तो आप वहाँ से उसको मूव कर सकते हैं, उसको एनिमेट कर सकते हैं, हर एक चीज़ को मैनिपुलेट कर सकते हैं अपने हिसाब से। और तीसरा है सोशल मीडिया, जो कि आज तक बहुत चल रहा है। अब हम व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर वगैरह यूज़ करते हैं, वहाँ पर एनिमेशन गिफ्ट्स वगैरह होते हैं, जो चलने वाली वीडियोस होती हैं स्मॉल, जिसके पीछे ऑडियो नहीं होते हैं, वो आफ्टर इफ़ेक्ट से हम बहुत अच्छी तरीके से उसे बना सकते हैं। और आगे आ गया डिजिटल मार्केटर, जो डिजिटल मार्केटिंग करते हैं वह ऐड बैनर वगैरह एनिमेट क्रिएट कर सकते हैं। या फिर आप एनिमेटर हैं, एनिमेशन सीखना चाहते हैं, फिर कुछ भी करना चाहते हैं एनिमेशन के फील्ड में, तो आपका पहला कदम हो सकता है एनिमेशन मोशन ग्राफिक डिज़ाइनर की तरफ। आफ्टर इफ़ेक्ट में बेसिकली हम एनिमेशन ही करते हैं।
आफ्टर इफ़ेक्ट के कोर्स में आपको सारी जानकारी दी जाएगी, बेसिक से लेके एडवांस तक जानकारी दी जाएगी। तो आप मेरी हर वीडियो देखें, उसे फॉलो करें। अगर आपको पसंद आए तो उसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। और मिलते हैं हम अब कोर्स में, तो एंजॉय कीजिए इस प्रोजेक्ट को। Thank you for watching.